Hello guys, welcome to Universal Bike Knowledge. dosto aj ki is video में मैं बात करने वाला हूं कि अगर आप फर्स्ट टाइम गाड़ी परचेज करते हैं तो आपके मन में सवाल जरूर होता है कि अगर आप कैश गाड़ी परचेज करेंगे तो क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, अगर आप फाइनेंस कराते हैं तो क्या डॉक्यूमेंट लगता है। तो आज की इस वीडियो में मैं यही सारी बात करने वाला हूं। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, यानी फर्स्ट टाइम गाड़ी अगर परचेज करते हैं तो उनके अंदर ये कंफ्यूजन जरूर होती है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन के नियम। तो अभी जो करंट में रजिस्ट्रेशन के नियम है, जब से जो है वाहन फोर आया है, वाहन फोर की वजह से बहुत सारे चेंजेस हो चुके हैं रजिस्ट्रेशन में। अगर आप नई गाड़ी लेते हैं तो उनके रजिस्ट्रेशन के लिए पहले कोई भी डॉक्यूमेंट लगा के रजिस्ट्रेशन हो जाता था, यानी गाड़ी नंबर आ जाता था। लेकिन अभी जो है करंट में बहुत सारे चेंजेस हो चुके हैं। तो अगर हाल फिलहाल में आप गाड़ी लेने की सोच रहे हैं तो ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि अभी जो करंट में अगर आप गाड़ी परचेज करते हैं तो कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कैश की, कि अगर आप कैश में गाड़ी परचेज करते हैं तो क्या डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है। तो अगर आप दिल्ली जैसे सिटी में रहते हैं, क्योंकि वाहन फोर हर जगह हो गया है, एक आध स्टेट को छोड़ के बाकी हर जगह जो रजिस्ट्रेशन होता है वो वाहन फोर की साइड पे ही होता है। अब वाहन फोर जो एक साइड पे होता है उससे ये अच्छी सुविधा मिल जाती है कि अगर एक गाड़ी की कहीं और दूसरी जगह रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता है। एक्चुअली जो वाहन फोर नहीं था तो कोई भी एक एक गाड़ी दो दो तीन तीन बार रजिस्टर्ड हुई है, ऐसा मैंने नोटिस भी किया है। लेकिन जब से वाहन फोर आया है, एक गाड़ी अगर एक जगह रजिस्टर्ड हो जाती है तो दूसरे स्टेट में या कहीं दूसरी जगह उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। तो ये एक अच्छी सुविधा हो जाती है। गवर्नमेंट ने काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के जो वाहन फोर है उसको लॉन्च किया है। बात करते हैं सीधे कैश की, कि अगर आप कैश में गाड़ी परचेज करते हैं तो किस डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है। तो अगर आप दिल्ली जैसे सिटी में हैं, कैश में गाड़ी परचेज करने की सोच रहे हैं तो सिर्फ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, दिल्ली का आधार कार्ड होना चाहिए, साथ में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के टाइम पे ओटीपी आते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। तो एक तो आता है आपका आधार से। अब आधार से काम क्या होता है कि जो आधार में डेटा होता है वो ऑटोमेटिक जो है रजिस्ट्रेशन सॉफ्टवेयर में फिल होता है। उसके लिए एक ओटीपी जाता है जो कि गाड़ी का ओनर है, वो ओटीपी जैसे ही बताएगा, ओटीपी डालते ही सारे डेटा जो है वाहन फोर में ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। इससे एक चीज ये हो जाता है कि जो आपके आधार कार्ड में है सेम वही डेटा जो है ऑटोमेटिक वाहन फोर में फिल हो जाता है, जिससे होता क्या है कि गलती होने की संभावना भी नहीं रहती है। जैसे आप पहले रजिस्ट्रेशन कराए होंगे कभी, या किसी के साथ ऐसा जरूर हुआ होगा कि आधार कार्ड में कुछ और एड्रेस है, लेकिन अगर आधार कार्ड में एड्रेस की वजह से कुछ और एड्रेस आ गया, ये मैनुअल फीड की वजह से होता था, लेकिन अभी ऐसा बिल्कुल नहीं है। और आधार कार्ड दिल्ली का होना ही चाहिए। ऐसा है कि जैसे ओटीपी डालेंगे, अगर आधार कार्ड जो है मैनुअल दिल्ली का आपने कर रखा है और ऑनलाइन चेंज करा रखा है तो नहीं होगा, क्योंकि जैसे ही ओटीपी डालेंगे तो वो सीधा-सीधा बता देगा कि ये जो है अदर स्टेट का जो है आधार कार्ड है।
तो आधार कार्ड दिल्ली का होना कंपलसरी है, मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना जरूरी है, क्योंकि एक ओटीपी जो है आधार कार्ड से आता है और जो दूसरा ओटीपी है वो वाहन फोर की साइड से आता है, जिससे ओनर को ये पता चलता है, जिससे गाड़ी का चालान होता है बाद में, या फिर कोई भी आरटीओ की तरफ से नोटिस जारी होता है तो उसके जो मोबाइल पे है सबसे पहले मैसेज कर दिया जाता है आरटीओ की तरफ से, तो उसको सारी चीजें ए टू जेड पता चल जाती है। साथ में वो आरटीओ के लिए फीडबैक भी अपना शेयर कर सकता है। तो ये थी कैश में गाड़ी लेने के लिए। अगर आप कैश में गाड़ी परचेज करते हैं तो आपके पास अगर आधार कार्ड है तो आप बहुत इजी तरीके से जो है गाड़ी परचेज कर सकते हैं और अच्छी खासी सुविधा पा सकते हैं। अगर इन फ्यूचर कभी कोई दिक्कत होती है तो अगर आपके पास आधार कार्ड लगाया है रजिस्ट्रेशन में तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाता है, आपको ज़्यादा भाग दौड़ करने की जरूरत नहीं होती है। अब बात करते हैं दोस्तों उनके लिए जिनके पास आधार कार्ड नहीं है। अब जिनके पास आधार कार्ड नहीं है वो वोटर आईडी कार्ड से परचेज तो कर सकते हैं, पासपोर्ट हो गया, बैंक पासबुक हो गया। अब बैंक पासबुक में गवर्नमेंट से अप्रूव जो बैंक होते हैं वही जो है पास होते हैं, जैसे कि एसबीआई हो गया, जैसे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया हो गया, जो गवर्नमेंट ऑथराइज हैं यानी गवर्नमेंट की बैंक है, उससे जो है आप गाड़ी ले सकते हैं। लेकिन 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 अगर आप ये प्रूफ लगा के गाड़ी लेते हैं तो बाद में बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, जैसे कि अगर आपको गाड़ी बेचनी पड़ जाए या फिर आपकी आरसी खो जाए तो आपके लिए बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन अगर आप आधार कार्ड से परचेज करते हैं तो आपको इन फ्यूचर भी कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। अब अगर आप कोई भी आईडी लगा के गाड़ी परचेज करते हैं तो उसमें दिक्कत क्या होती है, ये बहुत थोड़ा लंबी कहानी हो जाएगी, तो अगर आप कहेंगे तो मैं अगली वीडियो इस पर बना दूंगा। अब बात करते हैं दोस्तों अगर आप फाइनेंस कराते हैं, क्योंकि लोगों के मन में जरूर आता है कि अगर वो गाड़ी फाइनेंस कराएंगे तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी। तो दोस्तों अब बिल्कुल ऐसा नहीं है, हर चीज को धीरे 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 करके डिजिटल की ओर ले जाया जा रहा है, यानी डिजिटल किया जा रहा है। तो अगर आप फाइनेंस कराते हैं, आप कोई भी गाड़ी परचेज करते हैं, दिल्ली जैसे सिटी से बिलोंग करते हैं, तो सीधा सीधा सा फंडा है, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, दूसरा पैन कार्ड होना चाहिए, और अगर आपके पास बैंक अकाउंट है तो बहुत अच्छी बात है, अगर एटीएम है तो बहुत अच्छी बात है। तो अगर आपके पास बैंक अकाउंट, आधार कार्ड और पैन कार्ड है तो आप फाइनेंस इजी तरीके से करवा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों उनके लिए जिनके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड तो है लेकिन बैंक अकाउंट नहीं है। तो कोई घबराने की बात नहीं है, अगर आपके पास बैंक अकाउंट नहीं है तो आप जिस भी बैंक से गाड़ी फाइनेंस कराएंगे वो थोड़ा सा पैसा आपसे चार्ज करती है और जो है आपको फ्री में अकाउंट ओपन करके दे देती है, जिससे आप आने वाले इन फ्यूचर में अकाउंट को यूज भी कर पाते हैं। साथ में जो है पूरी तरीके से जो आपकी ईएमआई है उसे उस बैंक से डिजिटल कर दिया जाता है, यानी ई नेच कर दिया जाता है। अगर आपका आधार से आधार से भी ई होता है। अब ई होता क्या है, जैसे एक डिजिटल माध्यम होता है कि ऑटोमेटिक जो है पैसे आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएं, यानी फाइनेंस कंपनी में ऑटोमेटिक अकाउंट से डेबिट होकर चले जाएं, ये होती है ई की सुविधा। अब दोस्तों ई काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। अगर आप कैश में ईएमआई भरते हैं तो आपने फाइनेंस फाइनेंसर को जो है कैश दे देते हैं, लेकिन फाइनेंसर क्या करता है, थोड़े दिन बाद, दो दिन बाद, चार दिन बाद जाके कंपनी में पैसा जमा करता है। उससे क्या होता है कि जो डेट होती है उस डेट पे पैसा जमा नहीं हो पाता और आपका जो cibil score है धीरे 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 करके डाउन हो जाता है और फाइनेंस कंपनियां आपसे जो है पेनल्टी वसूलती हैं। तो ये सारी झंझट से आप मुक्ति पा सकते हैं। अगर बैंक अकाउंट नहीं है तो जिस कंपनी से आप फाइनेंस कराएंगे वही कंपनी आपको थोड़ा सा पैसा चार्ज करके बैंक अकाउंट ओपन करके दे देती है। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया प्रोसेस हो जाता है। तो अगर आप चाहे आप कैश गाड़ी परचेज करें या फिर फाइनेंस गाड़ी परचेज करें, कैश में सिर्फ आधार कार्ड लाइए और गाड़ी ले जाइए। इसके अलावा आप कोई और भी डॉक्यूमेंट गवर्नमेंट अप्रूव लगा सकते हैं। अगर आप फाइनेंस कराते हैं तो आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक अकाउंट अगर आपके पास है तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और मुझे ऐसा नहीं लगता कि अगर कोई भी बाइक लेने की सोच रहा है तो वो उसके पास बैंक अकाउंट नहीं होगा। बिल्कुल होता है भाई, लेकिन किसी किसी के पास नहीं होता है। अगर नहीं होता है तो जो भी हज़ार पाँच सौ रुपये लगते हैं उसे दे के उसी बैंक में, जिस बैंक से आप फाइनेंस कराते हैं, अकाउंट ओपन कर दिया जाता है। तो मैंने आपके सारी कंफ्यूजन को दूर कर दिया है। सीधी सी एक बात मैं आपको और बता दूं, बहुत सारे कमेंट आते हैं कि किस एज ग्रुप के लोग जो है गाड़ी परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप 18 प्लस हैं, अगर आप 18 प्लस हैं तो आप इजीली गाड़ी परचेज कर सकते हैं, चाहे फोर व्हीलर हो या फिर टू व्हीलर हो। तो दोस्तों मेरे पास ना काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, तो मैंने एक छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए दिया है, आपके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए दिया है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए बाइक से रिलेटेड सारी जानकारियाँ हमेशा लाता रहता हूं, चाहे बाइक का रिव्यू हो या फिर कोई फाइनेंस की स्कीम निकलती है या फिर कोई भी डिस्काउंट ऑफर निकलता है, तो आपको इस चैनल पे सबसे पहले पता चल जाता है। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में एक नया टॉपिक लेके, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। आप लोग सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you.